नमस्कार, आप सभी का स्वागत करना चाहूँगा मैं अपने एक और फ्रेश videos में। videos की शुरुआत करने से पहले मैं आप लोगों से विनती करना चाहूँगा कि आप लोग मेरे YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप मुझे फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको लिखना पड़ेगा R A F T double A R seventy eight eleven. आप लोग videos तो देख लेते हो, चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, ऐसा ना करें, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। मुझे मिलता है मोटिवेशन, ताकि ऐसी ही सेफ्टी से रिलेटेड videos या नई गाड़ियों के बारे में इंफॉर्मेशन मैं आप तक पहुंचाता रहूं।
आप लोग देख रहे हैं गाड़ी का showroom कौन सा है ये मैं आपको बता दूं, यह है Nexa showroom Maruti Suzuki का, जहां पर आप देख सकते हैं तीन से चार गाड़ियां एक साथ चिपकी हुई हैं, नई नई गाड़ियां भी हैं इसमें। और ये हादसा कैसे हुआ मैं आपको बता दूं, भावनगर गुजरात की एक घटना है, जहां पर बताया जा रहा है कि जो BUS ड्राइवर है उनको हार्ट अटैक आ गया चलाते हुए। जी हाँ दोस्तों, और जाकर वो भिड़ जाते हैं Nexa showroom में। हालांकि इस हादसे में किसी को चोट पहुंची है या नहीं, इसके बारे में कोई भी हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं आया है, जानकारी नहीं है। और मैं आपको बता दूं, अगर हम बात करें डैमेजेस की तो आप देख सकते हो तीन से चार गाड़ियां यहां पर नुकसान हो गया है बुरी तरह से Nexa showroom के बाहर जो खड़ी थी, और Nexa showroom में भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। बाकी मैं आशा करता हूँ जो BUS के ड्राइवर हैं वो बिल्कुल सुरक्षित रहें और बहुत ही जल्दी रिकवर करें। अगर आपको इसके बारे में कुछ भी पता है तो हमें कमेंट करके बता दीजिएगा। और मैं यही आपको सजेशन दूंगा कि हमेशा एक अच्छे माइंडसेट से गाड़ी चलाएं, कोई भी नेगेटिव थॉट आपके मन में नहीं आना चाहिए। पॉजिटिव होके गाड़ी चलाएं, काम डाउन होके चलाएं, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा। जो भी टेंशन आप लेते हैं उसको वहीं पर छोड़ दें जहाँ से वो शुरू हो रहा है, सब अपने आप ठीक हो जाएगा।
इसी के साथ अगर आपको videos अच्छी लगी तो videos को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जो करेगा। मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करने के लिए लिखिएगा R F T double A R seventy eight eleven. ऐसी सेफ्टी से रिलेटेड videos या नई गाड़ियों के बारे में इंफॉर्मेशन मैं आप तक लेके आता रहूँगा। फोर व्हीलर चाहते हैं सीट बेल्ट, टू व्हीलर चाहते हैं हेलमेट जरूर पहनिए। Safety number of signing off, Raftaar 7811। जय हिंद, जय भारत।